Hello students, welcome to Competition Community's YouTube channel. Competition Community के यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है Pranjal Singh and I am the faculty of law in the Competition Community. और आज आप सभी स्टूडेंट्स के लिए मैं लेके आया हूं हमारा chhattisgarh excise act 1915 का एक और वीडियो लेक्चर। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम Chapter-6 of the excise act को पढ़ के पूरी तरीके से खत्म कर देंगे। ये चैप्टर डील करता है लाइसेंसेस, परमिट्स और पास के बारे में, और शुरुआत हम यहीं से करते हैं समझने की कि ये लाइसेंसेस, परमिट्स और पास के बीच में डिफरेंस क्या है। एक एग्जाम्पल से समझते हैं। अगर आपको गाड़ी चलानी है तो आपको उसके लिए जरूरत पड़ेगी एक लाइसेंस की, जो कि ये बताता है कि आप उस गाड़ी को चलाने के लायक हैं और आपने उस सारी की सारी लीगल कंडीशंस को फुलफिल कर लिया है जिससे कि आप उस गाड़ी को चला सकते हैं। अब बात आती है परमिट की। अगर आपको उस गाड़ी को चलाते हुए लेके जाना है किसी बिल्डिंग के अंदर या किसी ऐसी सोसाइटी में जहां पे लोगों का आना जाना रिस्ट्रिक्टेड है, तो आपको उसके अंदर जाने के लिए लगेगी जरूरत परमिशन की, उसको हम कहते हैं परमिट। और पास का मतलब क्या होता है? पास का मतलब होता है कि अगर आपको उसी गाड़ी को चलाते हुए किसी एक जगह से किसी दूसरी जगह पे जाना है तो उसके बीच से आप जिन जिन जगह से गुजरेंगे, अगर वहां पे किसी प्रकार का कोई रिस्ट्रिक्शन है तो आपको जरूरत पड़ेगी एक पास की। और यही एग्जैक्टली डिफरेंस है excise act में भी। अगर आपको कोई शराब की दुकान चलानी है तो आपको जरूरत होगी एक लाइसेंस की। अगर आपको जो है कहीं स्पेशल जगह पे शराब बेचनी है तो आपको एक जरूरत होगी स्पेशल परमिट यानी कि परमिशन की। और अगर पास की जहां तक बात करी जाए तो वो जरूरत पड़ती है excise act में जब कभी भी शराब को यानी कि एक्साइजेबल आर्टिकल्स को एक जगह से दूसरी जगह लेके जाया जाता है, तो एक जगह से दूसरी जगह जाते वक्त जो जो जगहें बीच में पड़ती हैं वहां से पास होने के लिए आपको एक पास की जरूरत पड़ती है। अब आज के इस चैप्टर को हम शुरू करते हैं समझना, जो कि है chapter number 6 of the excise act. और इसमें हमारे पास सेक्शन सर कौन कौन से हैं? सेक्शन 28, 28A, 29, 30, 31, 32 और 33। ठीक है सर, 33 के बाद एक अमेंडेड सेक्शन भी था लेकिन वो ओमिट हो चुका है। तो हम इसको तुरंत पढ़ के खत्म करते हैं, बहुत ही आसान तरीके से हम इसको समझेंगे और हमें तुरंत समझ में आ जाएगा। सबसे पहला सेक्शन हमारा कौन से होने वाला है सर? सबसे पहला सेक्शन है सेक्शन नंबर 28, जो कि किस बारे में बात करता है? वो बात करता है forms and conditions of licenses etcetera. अब भाई अगर एक लाइसेंस excise act के अंतर्गत दिया जा रहा है तो जाहिर सी बात है आपको कोई फॉर्म भरना पड़ेगा, और लाइसेंस ऐसा तो नहीं हो सकता कि तुम्हें लाइसेंस मिल गया अब तुम्हें जो करना है करो, तो कुछ कंडीशंस भी देनी जरूरी है और ये सेक्शन स्पेसिफिकली उसी के बारे में बात करता है। यहां पे क्या लिखा है इसको पढ़ के समझने की कोशिश करते हैं। इसका सबसेक्शन 1 कहता है इशू ऑफ परमिट और पास और लाइसेंस, यानी कि इस सेक्शन के तहत किसी भी प्रकार का कोई परमिट, पास या लाइसेंस वो ग्रांट किया जा सकता है, यानी कि इसी सेक्शन के बेस पे कोई भी परमिट, पास या लाइसेंस दिया जाएगा, may be granted on payment of fees, यानी कि अगर आपने उसकी फीस दे दी है तो आपको परमिट दिया जा सकता है, पास दिया जा सकता है और लाइसेंस भी दिया जा सकता है। लेकिन वो कैसे दिया जाएगा? अंधा तो नहीं दे दिया जाएगा कि अंधे कानून की तरह दे दिया, तो वो कैसे दिया जाएगा? उस पीरियड के लिए दिया जाएगा, उन कंडीशंस और रिस्ट्रिक्शंस के साथ दिया जाएगा और उस फॉर्म को भरने के बाद दिया जाएगा। ये हमें बताता है सबसेक्शन 1। क्या कह रहा है सबसेक्शन 1? वो केवल इतनी सी बात कह रहा है कि इस सेक्शन के अंतर्गत किसी भी प्रकार का परमिट, पास और लाइसेंस किसी को दिया जा सकता है जब वो फीस का पेमेंट कर दे। फीस का पेमेंट कैसे करे? फॉर्म भरने के बाद करे, और वो लाइसेंस के अंदर क्या होगा? वो कंडीशंस, रिस्ट्रिक्शंस होंगे और साथ ही साथ वो पीरियड ऑफ टाइम होगा, यानी कि वो कितने समय के लिए वैध रहेगा।
अगर आप चाहें तो अपने ड्राइविंग लाइसेंस को खोल के देख सकते हैं, उसमें लिखा होगा कि वो कौन से साल तक वैध है। इस एक्ट के अंतर्गत भी जो लाइसेंस दिए जाते हैं उसमें एक टाइम फ्रेम रहता है कि ये इतने समय तक के लिए प्रैक्टिसेबल रहेगा। उसके बाद सबसेक्शन 2 हमें क्या कह रहा है, conditions of one may also require, यानी कि जो कंडीशंस और रिस्ट्रिक्शंस सबसेक्शन 1 में लगाई जा रही थी इंटर अलाया, यानी कि उसके साथ साथ उसमें और क्या क्या हो सकता है। लाइसेंसी के लिए lift for sale the minimum quantity of country and foreign liquor, Indian made liquor fixed for his shop. अब मान लीजिए कि किसी एक इंसान ने एक शराब की दुकान खोली और उसने उसके लिए एक लाइसेंस लिया। इस लाइसेंस में उसको दिया गया सबसेक्शन 1 के तहत, यानी कि सेक्शन नंबर 28 के सबसेक्शन 1 के तहत उसको लाइसेंस मिल गया। लेकिन उस लाइसेंस के अंदर जो कंडीशंस का जिक्र सबसेक्शन 1 में हुआ था उसको और इलेबोरेट किया है सबसेक्शन 2 में, जो कि बता रहा है कि उसके अंदर और क्या-क्या चीजें हो सकती हैं। उसके अंदर और चीजें हो सकती हैं लिफ्ट फॉर सेल, यानी कि वो कितनी शराब की मात्रा को उठा सकता है बेचने के लिए। उसके बाद कितनी मिनिमम क्वांटिटी है जो उसको कंट्री लिकर यानी कि देशी शराब और कितनी मिनिमम क्वांटिटी विदेशी शराब अपनी दुकान में हमेशा रखनी होगी बेचने के लिए, यह भी लाइसेंस में प्रिसाइजली मेंशन्ड होगा। और अगर वो इनमें से कोई भी चीज करने से फेल हो जाता है तो उसको क्या देना पड़ेगा सर? जाहिर सी बात है एक पेनाल्टी देनी होगी, जो कि कितनी हो सकती है, वो प्रिस्क्राइब्ड रेट पे होगी, जो कि शॉर्ट लिफ्टिंग के बेस में होगी। अब इसमें कई बच्चे कंफ्यूज होंगे, क्या बोला। पहली बात आप ये समझ लीजिए कि लाइसेंस मिला सबसेक्शन 1 में, सबसेक्शन 2 में बोला गया कि कंडीशंस में सब कुछ लिखा होगा कि देशी शराब कितनी रखनी है, विदेशी शराब अपनी दुकान में बेचने के लिए कितनी रखनी है, इंडिया की बनी हुई शराबें कितनी रखनी है, बाहर की बनी हुई शराबें कितनी रखनी है, ये सारी चीजों का जिक्र है। और अगर वो इन चीजों का पालन नहीं करता है, यानी कि मान लीजिए उसमें लिखा हुआ था कि 10 लीटर देसी शराब आपको रखनी होगी और उसने केवल 5 लीटर ही रखी अपनी दुकान में, तो उसको कहते हैं शॉर्ट लिफ्टिंग, और उसके लिए उसको क्या देना पड़ेगा, पेनाल्टी पे करनी पड़ेगी। अब हमारा सबसेक्शन 3 हमें क्या बता रहा है, prescribed penalty on breach of conditions recoverable from licensee. अब सबसेक्शन 1 में हमें बताया गया कि लाइसेंस मिलेगा, सबसेक्शन 2 में बोला गया कि लाइसेंस के अंदर के कंडीशंस के अंदर और क्या-क्या कंडीशंस हो सकती हैं, और सबसेक्शन 2 में बोला गया कि कंडीशंस को नहीं माना तो पेनाल्टी पे करनी पड़ेगी, और सबसेक्शन 3 हमें यह बता रहा है कि अगर पेनाल्टी पे करनी पड़ी तो वो उसी पर्सन से वसूली जाएगी जिस पर्सन ने वो लाइसेंस को लिया था, यानी कि लाइसेंसी जिसको लाइसेंस मिला था। बस इतनी सी बात है सेक्शन नंबर 28। अब हम आगे बढ़ते हैं section number 28 A, payment of supervision charges. अब एक बार कहते हैं ना कि पहले जो है बाहुबली लोग हुआ करते थे, आजकल भी होते हैं, जो कहते हैं कि हमें आपसे सिक्योरिटी मनी चाहिए। सिक्योरिटी मनी किस बात की, कि हम आपकी सिक्योरिटी का ख्याल रख रहे हैं। होता है ना कई जगहों पे कि गुंडे आते हैं और दुकान वालों से बोलते हैं कि आप हमें महीने के 10,000 रुपए देंगे क्योंकि हम आपकी सुरक्षा का ख्याल रख रहे हैं। और वो दुकानदार बोलता है कैसी सुरक्षा भाई, मेरी सुरक्षा तो पुलिस और सरकार कर रही है। वो बोल रही है तो, तो वो लोग बोलते हैं कि अगर आपको चाहिए तो हम आपकी सुरक्षा में खेद पहुंचा सकते हैं और आपको तकलीफ पहुंचा सकते हैं, इसलिए वो 5,000 रुपए दीजिए। ये सेक्शन को आप इन अ फनी वे इस तरीके से भी समझ सकते हैं। क्या कह रहा है ये सेक्शन? ये बात करता है सुपरविजन चार्जेस के। अब यहां पे लिखा है स्टेट गवर्नमेंट मे बाय जनरल और स्पेशल ऑर्डर, यानी कि राज्य सरकार एक जनरल या स्पेशल ऑर्डर निकाल के manufacture, import, export, transport, storage, sale, purchase, यानी कि जो भी जो भी काम होता है, उगाना, बेचना, पैक करना, मैन्युफैक्चर करना, सेल करना, इंपोर्ट करना, ट्रांसपोर्ट करना, सब कुछ, इन चीजों पे क्या कर सकती है वो Be under the supervision of such excisable staff, such excise staff as the excise commissioner may prescribe. अब ये कह रहा है कि राज्य सरकार को अगर लगा तो जितने भी काम इस एक्ट के अंतर्गत चल रहे हैं बनाने के, बेचने के, यानी कि जो मादक पदार्थ है, यानी कि जो एक्साइजेबल आर्टिकल है, हम एग्जांपल के लिए समझते हैं शराब, शराब को बनाया जा रहा है, बेचा जा रहा है, शहर से बाहर बेचा भेजा जा रहा है, उस चीज के लिए अगर राज्य सरकार को मन करे तो राज्य सरकार क्या कर सकती है, अपने एक्साइज ऑफिसर्स को बोलेगी कि तुम्हारा काम है कि तुम सुपरवाइज करो इसको। सुपरवाइज करो मतलब तुम हमेशा नजर रखो कि काम सही तरीके से हो रहा है कि नहीं। ठीक है सर। अब ये जो सुपरवाइजर्स बनाए गए हैं राज्य सरकार के द्वारा, जो कि जनरल या स्पेशल ऑर्डर से बनाए गए हैं, उसमें आखिरी में क्या लिख दिया गया, जिस पर्सन के ऊपर सुपरविजन हो रहा है shall pay to the state government towards supervision charges as levy as may be imposed by the state government in this behalf. ये कह रहा है कि जिस पर्सन के ऊपर ये सुपरवाइज कर रहे हैं एक्साइज ऑफिसर, उसने बोला नहीं है कि मुझे सुपरविजन चाहिए, स्टेट गवर्नमेंट ने बोला है कि तुम्हारे ऊपर सुपरविजन होगा, मेरे अधिकारी करेंगे और इसके लिए तुम्हें मुझे चार्जेस पे करने पड़ेंगे क्योंकि हम तुम्हें क्या कर रहे हैं, सुपरवाइज कर रहे हैं। ये कहता है ये सेक्शन, जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग है। इसका प्रोवाइजो क्या कहता है, state government may exempt person और इंस्टीट्यूशन पेइंग होल और एनी पार्ट। अब अगर स्टेट गवर्नमेंट को लगा कि नहीं बहुत ज्यादा ज्यादती हो गई, तो वो किसी इंसान को या किसी इंस्टीट्यूशन को पूरा का पूरा ऐसा चार्ज देने से मना कर सकती है या उसको छूट दे सकती है, या वो बोले कि इसमें से थर्टी परसेंट मत देना, सेवेंटी परसेंट दे देना, यानी कि स्टेट गवर्नमेंट के हाथ में कि वो कुछ पार्ट या पूरा का पूरा जो ऐसी फीस है उसको लेने से मना कर दे। तो ट्वेंटी एट ए बेसिकली क्या बोल रहा है कि स्टेट गवर्नमेंट अपने ऑफिसर्स को बोलेगी कि जाके सुपरवाइज करो, और वो जिसको सुपरवाइज कर रहे हैं उसको उसने आदेश दे दिया है कि वो चूंकि सुपरवाइज तुम्हें कर रहे हैं, तुम हमें पैसा दोगे। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। अब हमारे पास आता है सेक्शन नंबर 29। ये क्या कह रहा है, power to take security from licensee. अब जाहिर सी बात है, सिक्योरिटी का मतलब क्या होता है, एक शब्द आता है श्योरिटी और एक होता है सिक्योरिटी। श्योरिटी का मतलब होता है कि कोई आके आपकी जिम्मेदारी ले कि आपने जो वादा किया है वो आप निभाएंगे, और अगर आप निभाने से चूक गए तो मैं आपकी जगह खड़ा हूं, मैं इनकी जगह उस वादे को निभाऊंगा। और सिक्योरिटी का मतलब होता है कि मैंने किसी से कोई वादा किया और मैंने बोला कि अगर मैं इस वादे को मैं पूरा नहीं कर पाया तो मैं सिक्योरिटी के रूप में ये एक लाख रुपए तुम्हारे पास छोड़ के जा रहा हूं, इन पैसों को जब्त कर लेना। तो यहां पे भी यही बात करी जा रही है कि अगर कभी भी लाइसेंस दिया जाएगा तो उसके लिए सिक्योरिटी भी ली जाएगी। अब ये क्या कह रहा है, licence granting authority may require licensee, यानी कि जो अथॉरिटी लाइसेंस को ग्रांट कर रही है वो जिस पर्सन को ग्रांट कर रही है उससे क्या क्या रिक्वायर करेगी, एक काउंटर पार्ट एग्रीमेंट। एक शब्द आपको अपनी बेयर एक्ट पे लिखा हुआ दिखेगा, काउंटर पार्ट एग्रीमेंट। इस शब्द का मतलब क्या है सर? काउंटर पार्ट एग्रीमेंट का मतलब होता है, एग्रीमेंट का मतलब तो हम सब जानते हैं कि हम दोनों के बीच कोई समझौता हुआ, हमने उसको लिखित में लिखा और दोनों ने उस पर साइन कर दिया। काउंटर पार्ट का मतलब होता है कि उस एग्रीमेंट की दो कॉपीज निकलेंगी, दोनों ने दो पेजेस पे साइन किया, एक पेज आपके पास रहा और एक पेज मेरे पास रहा, दोनों के पास ओरिजिनल कॉपी है, इसको कहते हैं काउंटर पार्ट एग्रीमेंट। अब ये जो काउंटर पार्ट एग्रीमेंट है इसमें क्या होगा, टेनवर ऑफ लाइसेंस मेंशन्ड होगा, उसके अंदर जो सिक्योरिटी है वो भी मेंशन होगी कि कितनी सिक्योरिटी देनी होगी, वो जो डिपॉजिट है सिक्योरिटी का वो आपको करना होगा, और बोथ टू एंड थ्री यानी कि सिक्योरिटी और डिपॉजिट आपको देना होगा। ये केवल इतनी सी बात कहता है, इसमें कुछ भी ऐसा स्पेशल नहीं है। इसके बाद हमारे पास क्या आता है? इसके बाद हमारे पास आता है सेक्शन नंबर थर्टी, जो कि बात करता है technical defects, irregularities and omissions, यानी कि अगर किसी प्रकार का कोई टेक्निकल डिफेक्ट या ग्लिच हो जाए तब कार्रवाई कैसे करी जाएगी इस एक्ट के अंतर्गत। चलिए जरा समझने की कोशिश करते हैं। इसका सबसेक्शन वन कह रहा है no licence invalid merely technical defect, irregularity और ओमिशन इन द लाइसेंस। अब इस बात को समझने की कोशिश करिए। इसी यूट्यूब चैनल पे एक लीगल सर्विस अथॉरिटीज एक्ट की प्लेलिस्ट मैंने बना के डाली थी, उसमें भी हमने बताया था कि लिखा था कि अगर उसमें किसी अथॉरिटी को बनाया जाए और उसको बनाने में कोई ग्लिच हो गया हो तो केवल उसकी वजह से उस अथॉरिटी के किसी डिसीजन को डिनाई नहीं किया जाएगा। आसान भाषा में समझते हैं, यह हमें केवल इतनी सी बात बताने की कोशिश कर रहा है कि सर अगर किसी भी लाइसेंस को आप केवल इस वजह से इनवैलिड नहीं बोल सकते क्योंकि उसमें कोई छोटा मोटा इरेगुलरिटी या ग्लिच हो गया हो। एग्जाम्पल क्या है सर इसका? मान के चलिए आपको एक ड्राइविंग लाइसेंस मिला, आपने पंद्रह दिन का प्रोसेस किया, वहां जाके एग्जाम दिया, उसके लिए फीस भरी, बहुत मेहनत करी सर, तब जाके आपके हाथ में एक ड्राइविंग लाइसेंस आया और अब आपने अपने घर पे फाइनली डिमांड करी है कि मेरे पास एक लाइसेंस आ गया है तो मुझे एक अच्छी सी बुलेट दे दीजिए या बाइक दे दीजिए। अब जब आपकी बाइक आने वाली थी तभी जो है एक ऑफिसर आए और उन्होंने बोला कि नहीं नहीं, आपके लाइसेंस में आपका जो नाम है उसमें एक एक ए लगना था और उसमें डबल ए आ गया है, इसीलिए आपका लाइसेंस पूरी तरीके से कैंसिल किया जाता है। तो आप उसको क्या बोलेंगे? नहीं सर ऐसा मत करिए, केवल एक ए ही तो एक्स्ट्रा आ गया है, मैं एक, एक मैं एक एप्लीकेशन डाल देता हूं, एक ए को हटा के आप क्या करिए नया लाइसेंस मुझे बना के दे दीजिए करेक्शन करके। इसका मतलब ये तो नहीं है ना कि एक ए एक्स्ट्रा आ गया इसकी वजह से आपको एक पूरी तरीके से प्रोसेस को दोबारा करना होगा। ये सेक्शन भी केवल यही बात कहता है कि अगर कभी भी कोई मामूली डिफेक्ट आ गया हो, कोई मामूली ग्लिच आ गया हो, तो उसकी वजह से पूरे लाइसेंस को खारिज ना किया जाए। ऐसा अगर होगा तो वो गलत होगा। तो क्या कहा जा रहा है? No licence invalid merely technical defect irregularity omission in the licence. अब ये तय कौन करेगा कि ये जो डिफेक्ट है ये छोटा है कि बहुत बड़ा है? अब अगर किसी में डिफेक्ट है कि नाम की एक केवल अल्फाबेट गलत है तो ये टेक्निकल में बहुत छोटा ग्लिच है, लेकिन अगर किसी ने राम नाम बहादुर के नाम से अगर राम श्याम बहादुर के नाम से अगर किसी पर्सन ने एक लाइसेंस लिया और वो एक्चुअल में था श्याम मोहन पांडे का, तो उस केस में नाम दोनों ही अलग है, पर्सनालिटी दोनों ही अलग है, तो ये बहुत बड़ा ग्लिच है, बहुत बड़ा क्या है, एक एरर है, टेक्निकल डिफेक्ट है। तो उस केस में कौन तय करेगा कि ये छोटा डिफेक्ट है इसको मान लिया जाए और ये बड़ा डिफेक्ट है इसको ना माना जाए? तो इस सेक्शन का जो सबसेक्शन टू है वो हमें बताता है कि ये तय करेगा, ये डिसीजन किसके ऊपर है, एक्साइज कमिश्नर के ऊपर, और एक्साइज कमिश्नर का जो भी डिसीजन होगा वो इस मामले में फाइनल माना जाएगा। यानी कि अगर एक्साइज कमिश्नर ने बोल दिया कि ये छोटी मोटी गलती है, लाइसेंस को कैंसिल ना करो, अमेंडमेंट करो और आगे बढ़ो, तो मान लिया जाएगा। और एक्साइज कमिश्नर ने बोला कि ये छोटी गलती होते हुए के बावजूद मैं मानता हूं कि ये बड़ी गलती है, इसलिए इसको मत मानो, तो नहीं माना जाएगा। ठीक है सर, अब हमारे पास आते हैं सेक्शन नंबर थर्टी वन, थोड़ा सा बड़ा है, बेयर एक्ट में बड़ा दिखता है, कंफ्यूजन होता है, लेकिन बहुत आसान है।
यहां पे मैंने लिखा हुआ ए, ऊपर क्या लिखा है उसको पढ़ते हैं, authority can cancel licence permit और पास, यानी कि जो भी अथॉरिटी, जो भी आपका ऐसा अधिकारी है या ऐसा कोई ऑफिस है जो क्या ग्रांट कर रहा है, लाइसेंस को ग्रांट कर रहा है, उसके पास इस बात की पूरी पूरी अथॉरिटी है कि वो क्या कर सकता है, कैंसिल कर सकता है लाइसेंस को। अब लाइसेंस को कैंसिल इस वजह से तो नहीं करेगा कि वो सुबह उठा और उसका मूड खराब था इसलिए उसने लाइसेंस को कैंसिल किया, तो उसके लिए उसके पास कुछ वजह होनी चाहिए और वो वजहों का विवरण जो है वो यहां पे है। क्या है सर? ए में लिखा हुआ है नो ड्यूटी पेड। अब जैसा कि हमें पता है कि आपको एक्साइज ड्यूटी पे करनी पड़ेगी अगर आप कोई एक्साइज के रिलेटेड बिजनेस कर रहे हैं या कोई खरीदारी कर रहे हैं। तो अगर किसी पर्सन ने लाइसेंस लिया और उसको कोई ड्यूटी यानी कि फीस यानी कि टैक्स उसको कुछ देना था और अगर उसने वो नहीं दिया तो इसके बेस पे क्या किया जा सकता है सर? कैंसिल। पोपटलाल की भाषा में अगर बोला जाए, जेठालाल के जो दोस्त हैं पोपटलाल, उनकी भाषा में बोला जाए तो कैंसिल। तो ये कैंसिल हो सकता है अगर ड्यूटी पेड नहीं हुई। उसके बाद बी क्या है? Breach of terms and conditions. हमने पढ़ा था सर 28 में पढ़ा था सर कि क्या होना चाहिए, वहां पे टर्म्स एंड कंडीशंस होनी चाहिए। हर लाइसेंस में लिखा होगी कि क्या टर्म्स है क्या कंडीशंस है। अगर उन टर्म्स एंड कंडीशंस का पालन नहीं किया या उनका उल्लंघन किया तो भी लाइसेंस क्या हो सकता है सर? कैंसिल हो सकता है। उसके बाद क्या क्या जा रहा है? कन्विक्टेड। अब यहां पे दो दो कन्विक्टेड लिखा हुआ है, सी और डी दोनों में। एक कन्विक्शन बात कर रहा है कि अगर कोई भी सर्वेंट या कोई ऐसा इंसान जो जिस पर्सन ने लाइसेंस लिया था उसके अंडर में काम कर रहा है, उसी की जॉब में काम कर रहा है और उसको कोई कन्विक्शन हुआ है, यानी कि उसको सजा मिली है, उसको दोषी पाया गया है किसी अपराध में जो कि एक्साइज एक्ट के अंतर्गत हो या किसी और अपराध के अंतर्गत हो जो किसी और एक्ट में हुआ है। और यहां पे एक्ट्स का भी नाम लिखा हुआ है, तीन एक्ट्स का नाम लिखा है, जैसे कि उनमें से एक है डेंजरस ड्रग्स एक्ट, यानी कि एक्साइज एक्ट के अंतर्गत या डेंजरस ड्रग्स एक्ट और आपका मर्केंडाइज एक्ट, इन सब के अंतर्गत अगर किसी पर्सन को सजा मिली है, चाहे वो लाइसेंसी हो या उसके नीचे काम करने वाला कोई व्यक्ति, तो भी उसका लाइसेंस कैंसिल हो सकता है। और उसके बाद एक और कन्विक्शन है, holder thereof is convicted by any cognizable and non bailable offence, यानी कि जो लाइसेंस होल्डर है यानी जिसने लाइसेंस लिया है उसको किसी भी और अपराध में ऐसी सजा मिली हो, उसको दोष सिद्ध हो गया हो, यानी कि वो प्रूफ हो चुका हो कि वही पर्सन गिल्टी और उसको कन्विक्ट कर दिया गया हो, और वो अपराध किस नेचर का होना चाहिए? कॉग्नाइजेबल एंड नॉन बेलेबल। यानी कि कॉग्नाइजेबल का मतलब पुलिस क्या कर सकती है, पुलिस अरेस्ट कर सकती है बिना वारंट के, और नॉन बेलेबल का मतलब है कि उसको बेल का कोई राइट नहीं है, डिस्क्रिप्शन ऑफ द कोर्ट है। और ये बातें हमें किसी ऑफेंस के बारे में कहां से पता चलेंगी? ये हमें पता चलेंगी सर शेड्यूल वन से। कहां पे? सीआरपीसी। सीआरपीसी का शेड्यूल वन हमें बताता है कि कोई ऑफेंस कॉग्नाइजेबल है कि नॉन कॉग्नाइजेबल, बेलेबल है कि नॉन बेलेबल। तो अगर किसी पर्सन ने ऐसा कोई अपराध किया है और उसको दोष सिद्धि हो चुकी है तो उस केस में उसका लाइसेंस भी जा सकता है। अब क्या है, पनिश्ड है, यानी कि उसको पनिशमेंट मिली है। Holder thereof is punished for any offence referred to in clause eight of section 167 of sea customs act. अब सी कस्टम्स एक्ट के जो आपका सेक्शन 167 है उसके सब क्लॉज 8 के तहत अगर किसी पर्सन को कोई सजा हो गई है उसको पनिशमेंट मिल चुकी है तो भी उसका लाइसेंस कैंसिल हो जाएगा। उसके बाद क्या है, requisition in writing, licence permit और pass been granted on the application of the holder of any lease granted under section 18 on the requisition of writing of such lessee. अब ये क्या कह रहा है कि सर आप मान के चलिए कि हमने सेक्शन नंबर 18 में देखा था कि लीज ग्रांट करी जाती है, यानी कि सरकार ने क्या किया, अपनी एक जमीन दे दी लीज पे 15 साल के लिए कि आप आइए और इस जमीन पे आके एक मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लगा के शराब का उत्पादन करिए। अब अगर ऐसा कोई पर्सन जो कि लीज पे है उसके 10 साल बाद उसको सेम ऐसा ऑफर आ गया अमेरिका से, तो जाहिर सी बात है कोई इंडियन आदमी सोचेगा कि मैं अमेरिका ही चला जाता हूं, वहां की लाइफस्टाइल अच्छी है। तो जब वो अमेरिका जाना चाहेगा तो उस केस में उसको क्या करना पड़ेगा, एक एक रिक्वेस्ट लेटर लिखना पड़ेगा सरकार को कि सर आप मुझे माफ करिए, अभी तो मैं जाना चाहूंगा। और उस केस में क्या माना जाएगा, इस यानी कि एफ जो वर्ड है, एफ जो आपकी कैटेगरी है उसके तहत उसको रिक्विजिशन इन राइटिंग मान लिया जाएगा कि उसने खुद रिक्वेस्ट किया और उसको छोड़ दिया जाएगा। इसके बाद क्या आता है, जी जो कि आखिरी है, कैंसिलेशन और suspension at will. If the conditions of the licence permit और pass provided for such cancellation और सस्पेंशन ऑफ एट विल. अगर उस लाइसेंस जिसको ग्रांट किया गया है उसकी टर्म्स एंड कंडीशंस के अंदर ही लिखा हुआ है कि ये जब चाहे तो अपनी विल पे कैंसिल कर सकता है, तो उसको बिना कुछ बोले जब भी वो बोलेगा कि हाँ मैं कैंसिल करवाना चाहता हूं तब भी उसको कैंसिल करवा दिया जाएगा। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। अब ये सेक्शन यहां पे खत्म नहीं हुआ, इसमें छोटी मोटी बातें और लिखी हैं। इसका वन ए हमें क्या बताता है, before cancellation authority record in writing for reasons. अब मान के चलिए भाई जहां पे वो खुद से बोल रहा है मेरा लाइसेंस कैंसिल करो, अलग बात है, लेकिन जहां अथॉरिटी कुछ गलत काम करने पे क्या कर रही है, उसका लाइसेंस कैंसिल कर रही है, तो अथॉरिटी को क्या करना पड़ेगा, राइटिंग में अपने रीजंस को रिकॉर्ड करना पड़ेगा कि वो ऐसा कैंसिलेशन क्यों कर रही है, क्यों उसको ठीक लगता है कि लाइसेंस कैंसिलेशन ही एक ऑप्शन बचा है। सबसेक्शन टू क्या कह रहा है, furnish to the holder reasonable opportunity of being heard. One A में हमने एक तो देखा था कि भाई आपने जो आपके रीजन से आप उसको दिखेंगे, और उसके बाद और क्या लिखा था, furnish to the holder reasonable opportunity of being heard. इसका मतलब यह है कि जो इंसान जिसने लाइसेंस को क्या किया है सर, लिया है, और अब आप उसका लाइसेंस कैंसिल कर रहे हैं, तो कैंसिल करने से पहले उसको एक अपॉर्चुनिटी दीजिए ताकि वो अपनी साइट को प्रेजेंट कर पाए, जिसको एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ की भाषा में और जनरल लॉ के सेंस में कहते हैं principle of natural justice and principle of equal opportunity of hearing. ठीक है सर, अब हमारे पास सबसेक्शन टू है। सबसेक्शन टू क्या कह रहा है, A B C N E. A B C N E कहां पे लिखा था सर, यहां पे लिखा था सर, यानी कि ये ए है, ये बी है, ये सी है, और उसके साथ ही साथ ये वाला ऑप्शन है ई का। यानी कि इन चार जो हमारी कंडीशंस है उनमें authority may cancel any other licence under excise और ओपीएम एक्ट। यानी कि अगर इस एक्ट के अंतर्गत अगर इन इन चार कैटेगरी के कारण किसी का लाइसेंस कैंसिल हो रहा है तो अथॉरिटी अगर चाहे तो excise act के अंतर्गत यानी इसी एक्ट के अंतर्गत और ओपीएम एक्ट के अंतर्गत अगर कोई भी और लाइसेंस ग्रांट हुआ है तो उसको भी कैंसिल कर सकते हैं। यानी कि आपने यहां गलती करी तो असर वहां पे भी दिख जाएगा। उसके बाद हमारे पास आता है सबसेक्शन थ्री जो कि कह रहा है the holder of a licence permit और pass shall not be entitled to any compensation for its cancellation और suspension not to the refund of any fee paid and deposited made in respect thereof. अब ये केवल इतनी सी बात कह रहा है कि भाई जिसका लाइसेंस कैंसिल हुआ है तो जाहिर सी बात है उसकी खुद की गलती की वजह से हुआ है, तो अगर ऐसा कुछ है तो उसको किसी भी प्रकार का कोई कंपनसेशन या फीस या कुछ भी वापस नहीं किया जाएगा, वो किसी भी प्रकार के अमाउंट के लिए एलिजिबल नहीं है। इसके बाद आता है हमारे पास सबसेक्शन 4 जो कि कहता है when a licence is cancelled under A B C and E of subsection 1, जब कभी भी कोई लाइसेंस जिसको हमने देखा था उन कैटेगरीज के अंदर कैंसिल होता है तो fee payable for the balance of period if licence may have been current recoverable from ex licensee as excise revenue. अब मान लीजिए कि आपने कोई लाइसेंस लिया, उस समय लाइसेंस लेते वक्त कहा गया था कि आपको पचास हजार रुपए इसकी फीस है, आपने पच्चीस हजार दे दिए थे, पच्चीस हजार आपको अगले साल देने थे, लेकिन उससे पहले ही आपका लाइसेंस क्या हो गया, कैंसिल हो गया, तो एक्साइज रेवेन्यू बोल के आपसे वो पच्चीस हजार वसूले जाएंगे और आपको उसको देना होगा। बी क्या कह रहा है sir, Collector may take grant under his management or resell at the risk of the ex-licensee, but any profit in excess to the recoverable amount may be returned to ex-licensee. अब जरा कॉमन सी बात समझिए, कोई शराब की दुकान है, उसने कोई गलती करी और उसकी दुकान का लाइसेंस कैंसिल कर दिया गया, तो अब वो शराब को वो नहीं बेच सकता, तो उस पूरी की पूरी शराब पे कंट्रोल कौन ले लेगा, कलेक्टर ले लेगा। लेकिन इतनी सारी शराब को कलेक्टर भी क्या करेगा, तो उस कलेक्टर के पास क्या काम है, उस कलेक्टर का काम यह है कि अगर वो चाहे, उसको ठीक लगे तो वो उस शराब को अपनी अथॉरिटी में रख के बिकवा सकता है और जितना उसका प्रॉफिट बचेगा वो प्रॉफिट को क्या करेगा, अपने पास रख लेगा, उतना पैसा जितना पैसा उस लाइसेंस होल्डर को कलेक्टर को देना था जो कि उसका बचा हुआ था। और अगर कोई एक्स्ट्रा अमाउंट आ जाता है, यानी कि अगर एक लाख रुपए उस लाइसेंस होल्डर को कलेक्टर को देने थे और कलेक्टर ने उस शराब को बेच के दो लाख रुपए कमाए, तो उस केस में जो एक लाख रुपए बच जाएंगे कलेक्टर के पास, वो कलेक्टर उस पर्सन को वापस कर देगा। लेकिन अगर उसको बेचने के बाद लॉस बेयर होता है उस पर्सन को जिसने शराब खरीदी थी, तो वो लॉस की जिम्मेदारी कलेक्टर की नहीं है, वो उस पर्सन को ही उठाना पड़ेगा। तो ये हमारा सेक्शन नंबर 31 भी क्लियर हो गया। अब हमारे पास है सेक्शन नंबर 32 जो कहता है पावर टू विड्रॉ लाइसेंसेस। अब ये क्या कह रहा है, लाइसेंसेस को विड्रॉ करने की ताकत। Whenever authority which granted license considers license should be withdrawn from any reason other than 31, यानी कि इससे पिछले सेक्शन में हमने देखा कि लाइसेंस को कैंसिल किया जा रहा है। अब यहां पे कह रहा है कि जिस भी अथॉरिटी ने क्या किया था, लाइसेंस को दिया था, अगर 31 में जो कारण दिए हुए हैं उसके अलावा उसको लगता है कि किसी और कारणवश इस लाइसेंस को क्या करना चाहिए, वापस ले लेना चाहिए, तो उस केस में वो अथॉरिटी क्या कर सकती है, It shall remit a sum equal to the amount of the fee payable in respect for 15 days may withdraw the license. अब ये कह रहा है कि अगर किसी अथॉरिटी को 31 के दिए गए रीजंस के अलावा लाइसेंस को क्या करना है, वापस लेना है, तो वो एक छोटा सा काम करे, वो क्या करे, 15 दिन की जो फीस है ना उस लाइसेंस के ऊपर उसको माफ कर दे और उसके बाद उस लाइसेंस को वापस ले ले। अब इस बात को और एलैबोरेट किया है। ए में बोला है on expiration of 15 days notice of intention, यानी कि उसने क्या किया, उस लाइसेंस पे जो 15 दिन की फीस थी उसको माफ किया और उसके बाद उसने एक नोटिस निकाल दिया और बोला कि सर ये जो है मैं 15 दिन बाद आपका लाइसेंस खारिज करने वाली हूं, 15 दिन की मैंने माफी दे दी है और अब आपका लाइसेंस 15 दिन बाद खारिज हो जाएगा या हम वापस ले लेंगे। और दूसरा क्या है, फॉर्थविथ विदाउट नोटिस, यानी कि बिना नोटिस के उस पर्सन का लाइसेंस वापस लिया जा सकता है। लेकिन चूंकि ये थोड़ा सा क्या है, हर्टफुल है, यानी कि सामने वाला तैयार भी नहीं था और आपने उसका लाइसेंस वापस ले लिया, इसलिए आगे इसका जिक्र है, इसको और एक्सप्लेन किया गया है। अब यहां पे क्या बोला गया है सबसेक्शन 2 में, सबसेक्शन 2 में बोल रहे हैं if licence is cancelled under clause B of sub clause 1। अब ये क्या कह रहा है भाई, अगर बी के सब क्लॉज 1 में यानी कि सबसेक्शन वन के बी वाले में अगर आपका लाइसेंस कैंसिल हुआ है तो आप क्या कर सकते हैं? देखिए भाई, कैंसिल कैसे हुआ था? बिना नोटिस के उसके लाइसेंस को कैंसिल कर दिया गया था। तो इस केस में आपके पास क्या आता है? Authority shall in addition to the remitting may pay extra sum of compensation to the licensee directed by excise commissioner. यानी कि अगर एक्साइज कमिश्नर बोले और अगर जरूरी लगे तो, कंपलसरी नहीं है कि देना पड़ेगा सर। यहां पे एक शब्द इस्तेमाल हुआ है मे, मे का मतलब है दे सकते हैं। तो अगर किसी इंसान को बिना नोटिस के उसका लाइसेंस वापस ले लिया गया तो एक्साइज कमिश्नर जैसा भी आदेश करे उसके तहत उसको पंद्रह दिन की जो छूट मिली थी वो तो दी दी, उसके साथ ही साथ एक्स्ट्रा कंपनसेशन भी दिया जा सकता है ताकि उसका जो भी है वो भुगतान हो जाए या उसका जो भी लॉस हुआ है वो बेयर हो पाए। उसके बाद सबसेक्शन थ्री क्या कहता है? When a licence is withdrawn under subsection one, any fee paid in, paid in advance to deposit made by the licensee in respect thereof shall be refunded to him after deducting the amount of any due to the government. अब अगर मान के चलिए कि कोई लाइसेंस पांच साल का था, उसने पांच साल की पूरी की पूरी पचास हजार की फीस दे दी। अब आपने क्या किया, दो साल बाद उससे लाइसेंस विड्रॉ कर लिया पंद्रह दिन का नोटिस देके, लेकिन उसने तो पूरी पांच साल की फीस दे दी थी। तो उस केस में जो भी उसकी फीस बची हुई है वो सरकार को उसको वापस करनी पड़ेगी, उतना पैसा काट के जितना उस समय तक के लिए बनता है। यानी कि आज की तारीख तक जितना पैसा बना उतना काट लिया, बाकी पूरा का पूरा पैसा उसको वापस कर दिया गया। अब हम आ गए हैं अपने आखिरी सेक्शन की तरफ जो कि बात करता है सरेंडर ऑफ लाइसेंसेस के बारे में। ये क्या कह रहा है? Any holder of licence may surrender his licence on expiration of one month notice in writing given to collector by him. यानी कि कोई भी ऐसा इंसान जो कि लाइसेंस को होल्ड करता है वो अपने लाइसेंस को सरेंडर कर सकता है। सरेंडर मतलब कि मैंने आके आपके सामने सबमिट कर दिया कि अब मैं इस लाइसेंस को इस्तेमाल नहीं करूंगा, अब ये आपकी प्रॉपर्टी हो चुकी है। On expiration of one month notice in writing given to the collector, इसका मतलब यह है कि एक महीने पहले उसको कलेक्टर को एक लिखित में एक एप्लीकेशन या लेटर लिखना है और बताना है कि मैं अपना लाइसेंस सरेंडर करना चाहता हूं, और एक महीने बाद वो जाके उसको सरेंडर कर सकता है, यानी एक महीने का नोटिस पीरियड टाइम है। On the payment of remainder fee payable for the left for the period of licence, यानी कि वो ऐसा ऐसा तो नहीं कर सकता कि एक दिन से उठा और देखा बहुत ज्यादा लॉस हो रहा है मैं जाके लाइसेंस वापस कराता हूं, लेकिन वो लाइसेंस वापस तब कर पाएगा जब वो जो फीस जो उसको सरकार को देनी है जितने समय के लिए उसने उस लाइसेंस को इस्तेमाल किया या एक्स्ट्रा जो भी अमाउंट जो कि कंपनसेशन के तौर पर सरकार वसूल सकती है वो उस पूरे के पूरे पैसे को दे देने के बाद ही वो उसको क्या कर सकता है, सरेंडर कर सकता है। तो सरेंडर के लिए भी सरकार क्या करती है, अपने लिए बायलॉज बना लेती है। ठीक है, प्रोवाइजो क्या कहता है? Provided that if the excise commissioner is satisfied that there is sufficient reason for surrendering a licence, he may remit the holder thereof the sum of payable surrender to or any portion thereof. अब मान लीजिए कि जो एक्साइज कमिश्नर है या जो आपका कलेक्टर है, यहां पे तो एक्साइज कमिश्नर ही मान के चलेंगे, अगर एक्साइज कमिश्नर को ऐसा लगता है कि इस पर्सन के पास एक जेन्युइन वजह है इस लाइसेंस को सरेंडर करने की, अगर सेंट्रल गवर्नमेंट के किसी आदेश की वजह से या कोई जेन्युइन रीजन की वजह से वो अपना लाइसेंस सरेंडर कर रहा है, तो अगर एक्साइज कमिश्नर चाहे तो वो ये कह सकता है कि ठीक है, हम आपको माफ करते हैं कि आपको पैसा नहीं देना पड़ेगा जो फीस पेबल है, या उस पैसे का कुछ पोर्शन नहीं देना पड़ेगा, आपको बहुत मिनिमम अमाउंट देना पड़ेगा। तो यहाँ पे हमारा chapter six of the excise act खत्म हुआ। I hope आपको समझ में आया होगा, एंड अगर अभी भी आपके मन में कोई डाउट रह गया तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हैं। अगर आप पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं तो excise act, administrative law etcetera के बहुत सारे सब्जेक्ट्स की प्लेलिस्ट हमारे आपको यूट्यूब प्लेटफॉर्म में मिल जाएगी।
आप उसको देख के रेफर करके अपनी तैयारी को और भी एक्स्ट्रा स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं। तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए all the very best, keep stay motivated and keep studying hard. Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।